लद्दाख में मैक्सिमम जो है वहाँ पर लोग ट्रैकिंग के लिए जाते हैं, तो ऐसे में ट्रैकिंग के लिए वहाँ पर पहले जो है वहाँ पर मेल गाइड्स को ही प्रेफरेंस मिलती थी और जो ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनीज है वहाँ पर ट्रैवल कंपनीज हैं, वो भी मेल कैंडिडेट को ही जो है वहाँ पर रिक्रूट करती थी। साथ ही साथ वहाँ पर जो मेल कैंडिडेट है वो बाहर भी इनकम अर्न करने के लिए जाते थे, तो जिससे जो वहाँ पे लेडीज़ थी वो घर में रहती थी और उनकी जो वैल्यू थी वो इक्वल टू मेन नहीं होती थी। तो ऐसे में वहाँ पर थिनलस कोरोल उन्होंने जो है वहाँ पर ये चीज़ देखी है, सोशल इशू देखा कि वहाँ पर फीमेल को कम वैल्यू की जा रही है, फीमेल को वहाँ पर जो है इक्वल जो है अपॉर्चुनिटी वहाँ पर नहीं मिल रही है। तो उन्होंने जो है एक जो है ट्रैवल कंपनी खोली, लद्दाखी वुमेन्स ट्रैवल कंपनी, जहाँ पर ये जो है पहली वुमेन ओन्ड और ऑपरेटेड ट्रैवल कंपनी थी इन लद्दाख। यानी कि ये जो है ऑनर भी वुमेन थी और यहाँ पर जो गाइड्स थी, जो वर्कर्स थे, वो भी क्या है, फीमेल ही हैं। तो it aim to encourage the women of Ladakh to show their abilities and skills. जो इस कंपनी का मेन मोटिव था कि जो लद्दाख की वुमेन है वो अपना एबिलिटी, अपनी स्किल्स जो है वहाँ पर शो करें, वो जो है वहाँ पर एज अ गाइड काम करें, वो जो है एज अ वर्कर उस कंपनी, ट्रैवल कंपनी में काम करें। तो ये जो लद्दाखी वुमेन ट्रैवल कंपनी है इसको फाउंड किया था थिनलस कोरोल ने 2009 में। Like any other travel agency they organise trek but use only female guides and stay in home stays wherever possible. तो वहाँ पर रुकने के लिए भी जो होटल्स को नहीं प्रेफर करते थे, पहले कहाँ पर प्रेफर करते थे, होम स्टेज। तो उसके पीछे भी एक रीजन है कि these homes are always run by the women while the men are out earning the family's income. तो ये जो होम स्टे था ये फीमेल्स द्वारा ही रन किया जाता था, क्योंकि उनके जो मेंस थे, उनके जो हस्बैंड्स थे, वो लोग कहाँ थे, वो बाहर अर्निंग के लिए, इनकम अर्न करने के लिए बाहर जाते थे। तो ऐसे में ये लोग अपने घर को होम स्टे की तरह बनाते थे और वहाँ पर जो है लोगों को रोकते थे और वहाँ से पैसे इनकम अर्न करते थे। तो by using the home stay system they help the women to achieve the same status as the man. यानी कि अब यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर थिनलस कोरोल ने जो ट्रैवल फीमेल गाइड्स जो अपॉइंट किए थे वो अलग अपॉइंट किए ही थे, साथ ही साथ ऐसे फीमेल्स जो कि अपने घर पे हैं और मेल्स उनके जो है वहाँ बाहर अर्न करने गए हैं, तो वो लोग भी अपने घर पर रहकर होम स्टे के ज़रिए अर्न कर सकते हैं। और इससे क्या होगा कि उनके हस्बैंड भी अर्न कर रहे हैं, वो भी अर्न कर रहे हैं, तो सेम स्टेटस जो है उनको सोसाइटी में मिलता है। तो it also encourage people to remain in their villages instead of seeking employment in the cities. तो ऐसे में क्या हुआ कि इसके ज़रिए लोग मोटिवेट हुए और अब जो लोग अपना गाँव छोड़ के बाहर कहीं दूसरे शहर में अर्न करने के लिए नहीं जा रहे, क्योंकि उनको वहीं पर अपनी जगह पर ही जो है वहाँ पर अर्निंग का सोर्स मिल जा रहा है। तो होम स्टेज हो गया और जो ट्रैक्स हैं उसके लिए गाइड हो गया, ऑर्गेनाइज करने के लिए ट्रैक को गाइड जो चाहिए या फिर ऑर्गेनाइजर्स चाहिए, वो सब जो है यहाँ पर फीमेल्स ही होती थी। तो यानी कि यहाँ पर क्या हो गया कि यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर फीमेल्स को यहाँ पर इक्वलिटी देने की कोशिश करेगी, फीमेल के लिए अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर जो है वहाँ पर अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ पर क्रिएट करने की कोशिश की गई, इसलिए जो है ये कंपनी जो है ट्रैवल कंपनी ओपन की गई। और साथ ही साथ यहाँ पर जो कल्चर है, लद्दाखी कल्चर है, उसको भी प्रिजर्व करने का यहाँ पर इनका मोटिव था। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो दो इंपॉर्टेंट चीज़, पहली चीज़ inspired Ladakhi women to prove that they are equally talented in serving as tour guide in their home town, यानी कि वो भी एज अ टूर गाइड वहाँ पर बन सकती हैं लद्दाख में, क्योंकि उनको अपने लद्दाख के कल्चर वहाँ पर उनको अच्छे से पता है, उनको रास्ते पता है, वो भी एक गुड टूर गाइड बन सकती हैं। तो जैसा कि पहले लोग कंपनी में करते थे कि सिर्फ मेल्स को ही रखते थे, नहीं, अब वहाँ पर फीमेल्स को भी रखा जाने लगा। And encourage local economic growth by allowing women to find work within Ladakh. इससे क्या होगा कि जो लोकल इकोनॉमिक ग्रोथ है वो भी बढ़ने लगा, क्योंकि अब जो है लोग वहीं पर रहकर जो है वहाँ पर पैसे अर्न कर रहे हैं होम स्टे के जरिए, टूर गाइड बनकर, क्लियर, या फिर जो है ट्रक को ऑर्गेनाइज करके, तो वहाँ पर जो है छोटे मोटे शॉप्स ओपन करके, भाई ट्रैक करने जा रहे हैं तो वहाँ पर शॉप्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो वहाँ पर शॉप्स भी ओपन करने लग गए। तो इससे जो लोकल इकोनॉमिक ग्रोथ भी वहाँ पर होने लगा। तो इसी को कहते हैं Social Entrepreneurship, यानी कि एक ऐसी एक्टिविटी परफॉर्म करना जिससे आपकी सोसाइटी को बेनिफिट हो रहा है, यानी कि आपको तो बेनिफिट हो ही रहा है, प्लस आपकी सोसाइटी, आपके सोशल सिस्टम में जो लोग रह रहे हैं उनको भी जो यहाँ पर बेनिफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, उसी को Social Entrepreneurship कहते हैं। तो आप यहाँ पे देखिए तो यहाँ पर क्या हुआ कि थिनलस कोरोल ने जो है वहाँ पर लद्दाख ट्रैवल कंपनी खोली, वहाँ पर वुमेन्स को ही जो है वहाँ पर मौका दिया गया, वुमेन्स ही, फीमेल ही जो है ट्रैवल गाइड बनेगी, फीमेल ही जो है वहाँ पर ट्रैक को ऑर्गेनाइज करेंगी, फीमेल के ही घर पे जो है वहाँ पे हो, एज अ होम स्टे लिया जाएगा और वही जो है वहाँ पर होम स्टे में जो है सारी सर्विसेज प्रोवाइड करेंगी। तो इससे क्या हुआ कि लोकल इकोनॉमिक ग्रोथ हुआ, फीमेल को मौका मिला, इक्वल अपॉर्चुनिटी मिली, इनकम अर्न करने का वहाँ पर मौका मिला, फीमेल्स को भी जो है वहाँ पर अपनी स्किल्स एबिलिटीज शो करने का वहाँ पर जो है मौका मिला। यानी कि social entrepreneurship are the activities and process undertaken to discover, define and exploit opportunities in order to enhance social wealth by creating new ventures और managing existing organisation in an innovative manner. तो या तो आप कोई नया बिजनेस या नया वेंचर ओपन करके, या फिर जो आपका ऑलरेडी वेंचर चल रहा है, ऑर्गेनाइजेशन चल रहा है, उसी में जो है कुछ नयापन कर ला के इनोवेट करके जो है आप जब सोशल वेल्थ को जो है वहाँ पर इन्हेंस करते हैं, सोशल इशूज़ को सॉल्व करते हैं, सोशल की वेलफेयर के लिए काम करते हैं, तो उसी को Social Entrepreneurship कहा जाता है। तो social entrepreneurship is a for profit business model that strive to make a positive impact on social issue और द एनवायरनमेंट। यानी कि यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप जो है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, नहीं, आप जो है प्रॉफिट भी अर्न करते रहते हो, यानी कि आप एक ऐसा बिजनेस या वेंचर ओपन करते हो जो कि प्रॉफिट भी अर्न करेगा, साथ ही साथ पॉजिटिव इंपैक्ट भी डालेगा सोसाइटी पर। तो यहाँ पर क्या हुआ कि थिनलस कोरोल ने अपनी एक ट्रैवल कंपनी खोली, तो अब जो है उनको प्रॉफिट भी हो रहा है, साथ ही साथ वहाँ की जो सोसाइटी की जो फीमेल्स थी उनका भी जो यहाँ पर डेवलपमेंट हो रहा है और उनका भी इकोनॉमिक ग्रोथ वहाँ पर हो रहा है। तो यानी कि एक ऐसा बिजनेस ओपन करना जो कि प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो, यानी कि उस कंपनी का भी प्रॉफिट हो रहा हो, साथ ही साथ कंपनी के ऑनर का भी प्रॉफिट हो रहा हो, साथ ही साथ वहाँ की जो सोसाइटी के लोग हैं उनका भी जो वहाँ पर प्रॉफिट हो रहा हो, तो उसी को कहते हैं Social Entrepreneurship. और ये सारी एक्टिविटीज जो परफॉर्म करता है सोसाइटी के लिए, एक ऐसा बिजनेस ओपन करके जहाँ पर सोसाइटी के लोगों का भी फायदा हो रहा है और साथ ही साथ कंपनी का भी फायदा हो रहा है, तो उसी को कहते हैं social entrepreneur. A person who explore business opportunities that have a positive impact on their community in society और the world is referred as a social entrepreneur. एक वो पर्सन जो कि बिजनेस अपॉर्चुनिटीज को ढूंढता है जिसका पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा कम्युनिटी पे, सोसाइटी पे, यानी कि बिजनेस तो रन करेगा ही करेगा, साथ ही साथ उसका पॉजिटिव इंपैक्ट भी पड़ेगा कम्युनिटी पे, सोसाइटी पे, सोसाइटी का भी डेवलपमेंट होगा, सोशल वेलफेयर वहां पर होगा, तो उसी को सोशल एंटरप्रेन्योर कहते हैं। तो a person who pursues an innovative idea with the potential to solve a community problem, यानी कि जब कोई पर्सन न्यू इनोवेटिव आइडिया के साथ जो है वहां पर कोई बिजनेस या वेंचर रन करता है जिससे कि जो कम्युनिटी की प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व होती है, तो उसी को Social Entrepreneurship कहते हैं। क्लियर। तो अब आप इसकी Characteristics या रोल जो है आप समझ ही गए होंगे। तो Characteristics की बात करें सबसे पहले तो ये क्या हो गया, सोशल कैटलिस्ट हो गया। कैटलिस्ट यानी कि कोई भी पर्सन या फिर चीज़ जो कि चेंज ला सकता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो सोशल एंटरप्रेन्योर हैं ये क्या है, ये चेंज ला सकते हैं, Social Entrepreneurship चेंज ला सकता है। तो अभी जो आपने एग्जांपल देखा वहां पर क्या हुआ कि लद्दाखी वुमेन ट्रैवल कंपनी खोली गई, तो वहां पर क्या हो गया, उसकी वजह से सोसाइटी में अच्छा खासा चेंज आया। वहां पर जो है फीमेल्स भी अपनी एबिलिटीज़ और स्किल्स को शो कर रही हैं, वहां पर वो भी अर्न कर रही हैं, लोकल इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वहां पर हो रहा है और साथ ही साथ वहाँ का जो कल्चर है, लोकल कल्चर है, वो भी जो है जो है प्रोटेक्ट हो रहा है। तो ये सोशल कैटलिस्ट हो गए। क्लियर। और उनको देख के और भी लोग मोटिवेट होंगे और लोग भी जो है वहाँ पर न्यू इनोवेटिव आइडियाज़ जनरेट करेंगे और जो है सोसाइटी के लिए काम करेंगे। तो सोशल कैटलिस्ट का काम करते हैं। सोशली इंप्रूवमेंट, अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि बट ऑब्जर्व है कि सोशल जो एंटरप्रेन्योर हैं ये सोशल इंप्रूवमेंट के लिए काम कर रहे हैं। मॉनेटरी प्रॉफिट तो हो ही रहा है, साथ ही साथ वहाँ पर सोशल इंप्रूवमेंट भी हो रहा है, सोसाइटी के लोगों का डेवलपमेंट हो रहा है। नेक्स्ट जो Characteristics है दैट इज इनोवेटिव. अब तो Social Entrepreneurship है ये इनोवेटिव है, जैसे कि अब पता है कि जो है मेन जो है वो बाहर किसी दूसरे शहर में अर्न करने चले गए हैं, तो उनका घर जो है खाली है, वहाँ पर जो है सिर्फ फीमेल्स रह रही है, तो आप जो है फीमेल ही ट्रैक, फीमेल जो है ट्रैक गाइड होंगी, फीमेल ही जो है वहाँ पर ट्रैकिंग करने के लिए आएंगी और फीमेल ही जो है होम स्टे वहाँ पर प्रोवाइड कर रही हैं। तो ये क्रिएटिव और इनोवेटिव आइडिया है जिससे कि फीमेल का काम भी हो रहा है, फीमेल अर्न भी कर रही है और फीमेल जो है अपना वहाँ पर घर पे भी रह रही है, अपने सोसाइटी में ही वो रह रही है, उसको बाहर जाने की जरूरत नहीं है और उसको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल रही है एज पर टू मैन, यानी कि वो भी अर्न कर रही है और मेंस भी अर्न कर रहे हैं। इसी तरीके से रिसोर्सफुल, यहाँ पर क्या है कि they positively expand their resource pool through collaboration with other along with maximum utilization of their present resources. तो यहाँ पर क्या है Social Entrepreneurship में कि अपना रिसोर्स भी क्या है इंक्रीज कर रहे होते हैं, रिसोर्स को बढ़ा रहे होते हैं with maximum utilization of present resources, यानी कि जो प्रेजेंटली उनके पास रिसोर्सेज हैं उसको भी यूज़ कर रहे हैं, मैक्सिमम यूटिलाइज कर रहे हैं, और साथ ही साथ अपने रिसोर्स को बढ़ाते हैं। And accountable, social entrepreneurship accountable होते हैं अपने इन्वेस्टर्स के लिए भी और सोसाइटी के लिए भी, दोनों के लिए जो है ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं Social Entrepreneurship. भाई जो नॉर्मली entrepreneurship होते हैं वो क्या है, उनका मेन मोटिव होता है कि प्रॉफिट अर्न करना, लेकिन जो Social Entrepreneurship होता है वहाँ पर जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो इन्वेस्टर्स के लिए भी और सोसाइटी दोनों के लिए ही अकाउंटेबल होते हैं। क्लियर। अब बात कर ले रोल या फिर आप उसको इंपॉर्टेंस भी लिख सकते हैं। तो सबसे पहला रोल तो यही हो गया कि एज अ चेंज एजेंट, ये चेंज एजेंट के रूप में काम करते हैं, यानी कि सोसाइटी में चेंज लेके आते हैं, अपने जो है वहाँ के लोकल इकोनॉमिक ग्रोथ में चेंज लेके आते हैं, सोशल डेवलपमेंट होता है, facilitate sustainable development. Sustainable development का मतलब कि जो प्रेजेंट की नीड्स है वो भी फुलफिल हो रही है और जो फ्यूचर जनरेशन आएगी उनकी भी नीड जो है वो फुलफिल होगी। तो ये जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट काम करते हैं। भाई जब सोसाइटी के लोग अपने ही यहाँ पर रहकर जो है अर्न करेंगे, अपने ही लोकल इकोनॉमी को ग्रो करेंगे, तो वहाँ पर जो है उनकी भी नीड पूरी होगी और साथ ही साथ फ्यूचर में आने वाली जनरेशन की भी नीड पूरी होगी। Generation of employment, social entrepreneurship की वजह से क्या हो रहा है कि एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होता है। Innovate and create new good services to solve the social issue. तो Social Entrepreneurship के जरिए क्या हो रहा है कि यहाँ पर नए गुड्स या नए सर्विसेज जो है वो इनोवेट होते हैं, जिसकी वजह से सोशल इशू जो है वो सॉल्व होता है। जैसे वुमेन्स के लिए होम स्टे जो है वहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो गई कि जो है जो वुमेन्स ट्रैक पे आ रही हैं उनको फीमेल गाइड भी मिल जाएगी, उनको जो है ऐसा होम स्टे मिल जाएगा जो कि फीमेल द्वारा ऑपरेटेड है। तो work toward betterment of the society as a whole. Social entrepreneurship का मेन रोल क्या है कि ये सोसाइटी की बेटरमेंट के लिए काम करते हैं। अपना जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो इन्वेस्टर्स हैं, उनकी प्रॉफिट को अर्न करते करते सोसाइटी की वेलफेयर के लिए जो है ये लोग काम करते हैं। आपने बहुत सारे ऐसे देखे होंगे जो कि फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, फ्री लाइब्रेरी सर्विसेज प्रोवाइड कर देते हैं। तो ये जो है सोसाइटी की वेलफेयर के लिए, तो वहाँ पे उनको अर्न भी, अर्निंग भी होती है और साथ ही साथ वहाँ पर उन सोसाइटी की वेलफेयर के लिए भी वो लोग काम करते हैं। Exhibiting heightened responsibility to the constituency served and for the outcome created. तो इनका जो है वहाँ पर अकाउंटेबिलिटी भी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है इनकी कि ये जो है अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी यानी कि अपने एरिया को डेवलप करने के लिए, उनको सर्व करने के लिए जो है वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं, काम करते हैं। Wish you all the best, keep watching.